Hello my dear students, I am Karam Jee. I welcome you all on our YouTube channel, Educator Karam Jee. Educator Karam Jee channel के उपर आप सभी का स्वागत है. Screen के उपर जैसे आप देख रहे हैं, the topic is verb basic. अब यह verb basic क्या होता है? आज आप इस session में सीखेंगे. प्रीविस लेक्चर्स में मैंने noun, pronoun, subjective of agreement, article, adjective, ये सारे topic कर दिये हैं. समझा दिये हैं और मेरे playlist में आपको मैं बहुत जल्दी playlist बना दूँगा, उस playlist में आप चेक कर सकते हैं. तो आज की session में हम सीखेंगे verb, basic. वर्ब को मैं तीन parts में मैंने divide किया है. पहला हम verb basic देखेंगे, उसके बाद हम model verb पे जाएंगे, model verbs करेंगे, फिर उसके बाद हम करेंगे, जो advanced verb होती है, वो. अब यह advanced verb कौन सी होती है, क्यूंकि verb को तरीके से पढ़ना सबसे जादा important है. आपको इसमें बहुत सारी चीज़ें पते चलिएंगे. Advanced में हम discuss करेंगे जैसे gerund, participles, infinitive, तो यह चीज़ें हम discuss करेंगे. तो इसी, इनी सारे models में हम देखेंगे कि model किस तरह से काम करता है, conditional sentences में कैसे काम करता है, we will discuss about that. तो यही चीज़ें हम verb में करेंगे, तीन पार्ट में आएगा यह, तीन पार्ट में, देखो मैंने हर चेप्टर में दो, दो, तीन, तीन पार्ट में बनाए है, उसका reason यही है, कि आपको proper basic पता होना चाहिए, कि basically English grammar में है क्या, चाहे हमारे नाम छोटे हैं, दर्शन भी पता नहीं कैसे होंगे, बट यह मैं कहावत के according बोल रहा था, प्रोबाब के according बोल रहा था, बट आप, जो चीज़ें मैं आपको समझा रहा हूँ, definitely exam के point of view से है, या कोई teacher बना चाहता है, या कोई ऐसी चीज़ें अगर रह भी ग चाहते हैं, तो चलिए फिर अब हम ज्यादा वेट नहीं करते हैं, let's start the session, this is all about me, I am faculty of English language, I have 8 years of experience, special lectures for UPSC, bank, SSC, state government and other exams, तो मैं देखे, मैं शुरू से ही आपको एक चीज़ बोल चुका हूँ, कि मैंने वो barrier तोड़ा है, जो students बोलते हैं, SSC की English, bank की English, या teachers बोलते हैं, घलत हैं, English को language के हिसाब से learn करिए, तो ज़्यादा better है, तो उसी हिसाब से मैं आपको पढ़ाऊँगा, मेरे लिए कोई SSC का student नहीं, कोई bank का student नहीं, overall, सभी सीखिए, language, learn करने का सबसे best तरीका यही है, कि सबसे पहले आप उसके concept सीखिए, कि basically उस particular topic में होता क्या है, वही हम learn करने जा रहे हैं, ठीक है, तो my name is करम जीट सिंग, I already told you, this is my YouTube channel, educator करम जीट, इस coat को दिखिए, इस coat ने मेरी life बदल दी, क्यूं, क्यूंकि कुदरत भी हिम्मत वालों का साथ देती है, अगर आप में हिम्मत है, तो आप कुदरत को बदल सकते हैं, आपके अंदर वो गुर्वत होनी चाहिए, वो शक्ती होनी चाहिए, वो आगे बढ़ने की ताकत होनी चाहिए, कि ताकि आप कुदरत को बदल दे, और कुदरत आपका हमेशां साथ देगी, अगर आप बहातुर हैं तो, किसी भी चुनोती को सविकार करते हैं, आपको कुदरत हमेशां एक साथ देती है, जैसे मूवी का डाय लोगा ना, ओम शान्तियों मूवी का डाय लोगा ना, किसी चीज़ को आप शिद्धत से चाहें, तो कूरी काईनाथ आपको उसको मिलाने में मदद करती है, अगर आप बहातुर है, तो इस एक्जाम को ग्रेक करेंगे, चलिए, तो ये कोट हो गया, अब हम अगले लेक्च्वर पे चलते हैं, अब क्वेशन यह आता है कि वर्ब क्या होता है जो वर्ब होती है वो यह बताती है कि सब्जेक्ट कौन सा है सिंग्लर है कि प्लूरल है और वही वर्ब अगार्डिंटो टाइम बता है चैंज भी हो जाती है जैसे अगर कोई बात आप पास्ट में एह इसन माननों कॉंटीनूस है तो हमें पता है इस एम आर के बाद वीवन प्लस आएंगी आता है अब जब जहां पर वीवन प्लस आएंगी आता है और यही चीज़ा हम आगी डिसकस करेंगे घर को अगर आप तरीके से समझें तो वर्ब के आगे दो पाठ होते हैं देख्ये कैसे उसके भी आगे सब पाठ होते हैं देख्ये कैसे मेन वर्ब यह थोड़ा सा डिफिकल्ट है लेकिन इतना आता नहीं है एक्जाईम के आपको समझा दूंगा कोई दिक्कत नहीं है और यह आपको हर बार दिखते हैं लेकिन इनको समझने के लिए थोड़ा सा आपको दिखनी फेस हो सकती है बट कोई बात नहीं वो इंट्रांजिटिव और आउक्जिलरी वर्बज में और से आपको पता चल गया होगा और वेखिश करते हैं तो इस तरह से वर्ब को categorize किया गया है हम यहां तक जाने के लिए सबसे पहले इनको समझेंगे हम क्योंकि यह थोड़े से difficult है difficult in the sense की बस समझ लीजे आपको exam में वो पूछेगा नहीं कि यह transitive verb है कि intransitive verb है ठेक है चलिए बस वो उसमें गलती ढूणने की आपसे कोशिश करवाएगा कि आप गलती ढूणिए main verb में transitive verb की हम बात कर रहे है these verbs take objects in verbs में transitive में एक object होता है ठेक है these verbs tells us what the subject does to something else मतलब कोई भी subject है वो object के wording कैसे काम कर रहा है style बता रहा है अगर मान लो मैं आपसे ये पूछता हूँ he flies kite ये रहा he flies kites अब अगर मानलों मैं ये पूछू कि he flies kite he flies ऐसे बोलते है तो इसमें जब हमारा object clear नहीं है वो क्या उड़ाता है मक्ही उड़ाता है मच्छर उड़ाता है क्या उड़ाता है bed उड़ाता है गंबले उड़ाता है क्या उड़ाता है meaning clear है नहीं है जब meaning object का clear ना हो तो वो क्या होता है intransitive जब meaning clear हो जाए object से पता चल जाए कि वो क्या उड़ाता है तो वो क्या हो जाता है transitive वो बस यही चीज़ आपको धर्में रखने है जब object के according आपका meaning clear हो तो वो क्या होता है transitive जब object के according object ना हो उस सीधा ही बोला गया हो तो वो क्या होता है intransitive बस इस बात का आपने घ्यान रखना है ठीक है तो इसमें देख लो यह दर देख लेते हैं he talks in a rude way he talks अगर मान लो मैं यह कहूँ कि he talks तो वो क्या होता है वो बात करता है किसके बारे में कैसे बात करता है in a rude way क्या हो गया एक तरह से rude behavior एक adjective है okay way क्या है एक adverb है तो इस तरह से in a rude way he talks in a rude way क्या हो गया यह object है तो object क्या बताता है कि वो rude way तरीके से बात करता है है यहां पर तो मिली हिसी अग्ली स्लाइब में मीणी क्लेर का एं honestותru अजले बाठकर फिड़िस लोगाकिंगी है कोड़ पर देम्युक्त कॉठ यहां पर अब्जेक्ट का एक ंचीए वह उड़ता है नीजे ओड़ता आसमान में उड़ता है, मिडल में उड़ता है, कहां उड़ता है, घर की छतों पे उड़ता है, तो meaning clear नहीं है, तो बस इस बात का ध्यान रखना है, आपको वहाँ पर examiner ये नहीं पूछेगा कि बताइए इसमें से transitive verb कौन सी है, बस आपको ये ध्यान करना है कि जिस sentence में object न बनते हैं, वो transitive verb के according बनते हैं, obviously, क्योंकि subject into object बन जाता है, और object into subject बन जाता है, तो जब वहाँ पर वो चीज़ मिसमैच होगी, तो वो गड़ बड़ हो जाएगी, ठीक है, चलिए, some important points of main verbs, कुछ ऐसे main verbs के important points उसके बारे में भी discuss कर लेते हैं, some transitive verbs can add prepositions, देखू, अब prepositions का कितना बड़ा रोल है, ये मैं आपको आगे चल के अपने lecture में समझाऊँगा, किस तरह से prepositions का fixed prepositions होती है, extra prepositions होती है, तो वो कैसे काम करती है, उनके बारे में हम discuss करेंगे, some transitive verb add prepositions, जैसे देखे, she looks, अब she is a singular, looks, singular verb के साथ as or yes, after, after is what, after, behind, on, upon, ये सारे क्या होते है, prepositions होते है, her parents, don't laugh at others, laughed at others, कई बारना ये इस तरह से कोशन आ जाता है, देख लो, don't on others, अब on का मतलब भी पे होता है, at का मतलब भी पे होता है, लेकिन किसी चीज की उपर, या किसी की उपर, physically किसी के expressions के according, जब आप बोलते हैं, तो at others आना ठीक होता है, तो on other अगर आ जाए तो वो घलत हो जाता है, इस बात का जहां रखना है आपने, चलिए, some in transitive verbs can take objects that are similar meaning to the verb, these are called cognate objects, जैसे तो नहीं आता है, लेकिन कुछ, our army fought a fierce fight, तो कुछ transitive verbs के साथ हम लगा सकते हैं, some verbs, यह मतलब यह एक तरह से, यूँ कहलो की, exceptions है, ठीक है, चलिए, some verbs are used reflexively, when the verb and the object refer to the same person, जब किसी same person के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो उस time पे एक reflexive word आ सकता है, जैसे the boy killed himself, the boy ने अपने आपको मार लिया, या उसने अपने आपको खतम कर लिया, तो वहाँ पर reflexive word आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पर देखिए object तो है, लेकिन object की form में क्या है यह, यह एक तरह से reflexive है, और reflexive में क्या होता है, किसी pronoun के साथ, एक मिनट, यह मैं थोड़ा और detail में समझा देता हूँ, किसी भी pronoun के साथ, plus self लगता है, जैसे him, self, our selves, क्यों, क्यों कि यह plural है, him क्या है, singular है, और एक चीज़ और समझाता हूँ मैं आपको, अगर our selves है ना, तो our self का, इसी self का ले लो, इस self का plural क्या हो जाएगा, selves हो जाएगा, इस बात का आपने ध्यान रखना है, वहाँ पर अगर यह sentence में question आता है, अगर मार लो sentence पूरा लिखा हो, वहाँ पर plural की बात कर रहे हूँ, तो कई बार मार लो इस तरह से लिखा हो, देखो, एक मिनट, मैं इसको थोड़ा सा मेरब कर देता हूँ, यह सकरी ज है, क्यों क्योंकि यह singular है और यह plural है, यह mismatch हो गया, हाना, तो इसकी जगा पर आप क्या कह सकते हैं, their selves, absolutely correct, यह यह छोटे छोटे questions है, describe करते टाइम आपको मैं थोड़ा टाइम लग सकता है, बस आप सुन लीजिए इनको, सुनने में ही, मैं, देखे मैं, अगर आप alert है, assertive हैं, positive हैं, तो आप इन छोटे-छोटे questions को देखके ही, आपके answer definitely आप करेंगे, एक session मैं लेके आ रहा हूँ, आप सब लोगों के लिए, जो आजकल त्यारी कर रहे हैं, बच्चे, उनके लिए, एक थोड़ा moderate type के question मैं लेके आ रहा हूँ, बहुत जी, PDF त्यार है, बस recording करना उसको, जल्दी ही आजा रहेगा, ठीक है, चलिए, linking words कोन से होते हैं, verbs कोन से होते हैं, देखिए, linking verbs connect a subject to a subject complement which identifies or describe the subject, वो वाले linking words होते हैं, जो जैसे किसी को connect करते हैं, जैसे देखो, the dress is blue, is blue, is क्या है, linking word है, the house was of white, until, until क्या हो गया फिर यह, linking word होगे, linking verbs होगे, ठीक है, जैसे, अब the house was, अब यह वाले क्या होगे, was, इसके according बोल रहा हो, और यह वाला was, यह वाला painted क्या होगे, वर्ब, इसके according बोल रहा हो, तो यह linking words के साथ, verbs का का काम करना, ठीक है, some confusing verbs, अब to lay और to lie में क्या फरक है, यही बच्चों को दिक्कत आती है, lie का मतलब जूट बो उपर, surface के उपर लेड जाना, जैसे, to lay, it is a transitive verb which takes an object, okay, late गया, कहां पर, first पे, बिस्तर पे, चार पाई पे, कहां पे, the word is used in the present continuous, अगर मालो यह present continuous में आ जा तो उसको क्या कहता है, laying कह देते हैं, देखो, past में आ जा तो laid कह देते हैं, perfect में आ जा तो laid कह देते हैं, इसका म laid होता है, कैसे, देखो, simple past में verb की second form है, तो यह verb की second form हो गई, laying क्या हो गया, यह laying हो गया, fourth form, sorry, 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 यह हो गया, fourth form, और fifth form की होगी, lays, यह वी one हो गई, यह वी three हो गई, इस तरह से, आप हैस के साथ laid आ रहा है, तो यह laid हो गया, इस तरह से, आपको याद होगा, मैंने एक tense का session लगाया था, उसमें verb की मैंने पांच चीनसे बताई थी, जैसे, do, एक मिनट, इसको, अगर आप इसको आप screenshot ले लो, मैं पांस second देता हूँ आपको, screenshot ले लो, pause करके, I hope आपने ले लिया होगा, इसको मैं अब रब कर रहा हूँ, tense में मैंने आपको एक चीज बताई थी, देख़ो आप वो चीज़ें यहाँ पर काम आ रही हैं, मैंने आपको बोला था, मेरी एक एक चीज आपको इस तरह से मैं आपको unique pattern है, मेरा, पता नहीं, I don't know, sorry, मैंने अपनी तरीफ कुद कर दी, unique pattern के according मैं आपको समझाओंगा, जो कि आपकी common चीज़ें आपको ले के चलेंगी, यही बच्चा गलती करता है कि common चीज़ें ले के नहीं चलता है, जैसे देखो, do, did, done, doing, does, यह 5 चीज़ें मैंने आपको करवाई थी, V1, V2, V3, V4, and V5, इन दोनों का काम कहां पर use होता है, present and day of night में, इन दोनों का काम कहां होता है, past and day of night में, इसका perfect में, और इसका continuous में यह देखो, अब यहां पर आके वही वर्प काम कर रही है, उसमें क्या दिक्कत है, कोई दिक वर्ड है, वो क्या था, वो ट्रांस्टी वर्ड है, ट्रांस्टी वर्ड है, इसके लिए object ही है, इसके लिए object की जूरत नहीं है, चाहे करो, चाहे ना करो, यह आपके, which doesn't take an object, कोई दिक्कत नहीं है, he is lying on the sofa, simple past, he lay, simple past, lie, lay, lay, lay होता है, lie, lay, lay, lane होता है, sorry, lie, lay, lane, देखो हो, मैं बताता हूँ आपको lie, lay, lane, अब देखो, lane और laid में कितना फर्क हो गया, यहां पर laid हो गया, lane हो गया, perfect की sense में, बस, मतलब कुछ confusing करने, confusion देने वाले words ऐसे होते हैं, जिनको हमें अच्छे से treat करना होता है, ऐसे ही to rise में आता है, to rise का raising हो जाएगा, raise, raise, raised, oh oh, raised होता है, होता है ना, आप देखो, raise, raised, raised होता है, तो raised, raised, simple, अगर continuous करना है, तो raising, raise यह first form है, यह वाली, और यह second, यह continuous है, और raises, raises अगर आ जाएगा, तो वो हो जाएगा, indefinite, मतलब वही चीज़ है, किसी वाप को पांच form में change कर दो, first form, second form, third form, fourth form, fifth form, यह ध्यान में रखना है, आपने, main verb में, आपको verb की सिर्फ third form तक काम आता है, लेकिन अगर आप continuous के, बिस दिमाग में यह डालो, आपको confused तो कर सकता है, आप वर्ब की पांच तरीके से change कर सकते हैं, वर्ब की first form, वर्ब की second form, वर्ब की third form, वर्ब की fourth form, वर्ब की fifth form, यह एक बार मैं कहता हूँ, कि आप एक बार lecture को, प्रिवियस्ली मेरे पहला lecture जो time and tense का सिर्फ एक overview दिया हूँ, मैंने आपको 12 tenses में कैसे आपको 12 tenses को याद रखना है, वो एक बार आप जुरूर देखें, मेरा personally यह कहना है, ठीक है, तो पता नहीं, अगर आपको अच्छा लगता तो वो देख लेना, ठीक है, अब rise को द जालो, next question, to set को दे लो, setting हो जाएगा, set का सट इलाइटा है, set का सटी रेता है, ऐसे ही sit का देख लो, to sit का सिटिंग हो जाएगा, sat हो जाएगा, sat हो जाएगा, sit, sat, sat होता है, इस तरह से, sit, sat, sat होता है, saositive verb, यह कुछ्याधे इंपोर्टन नहीं है, बस समझ लो, positive verb shows that somebody something is indirectly responsible for an action the subject doesn't perform the action itself but comes someone something else to to do it's instead day after yesterday I had my own car kuch khas nahi hai day before yesterday I had my own car bus causative get to make have keep are the common words about common I made love I keep kuch ni causative nigh hai a auxiliary isn't go dekhiya these are the very very important primary auxiliary ये अब हम अभी जो हम कर रहे थे न वर्ब की 5 form होती है इसमें हम देखें कैसे auxiliary होती है दो तरह primary auxiliary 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 होती है दो तरह से पहला होता है primary auxiliary और दूसरा होता है model auxiliary इसके लिए तो मैं आपको separate lecture लगाऊंगा और ये जो primary auxiliary है वो आपके मैंने टेंस में समझा दिया है अब कैसे वो भी देख लेते हैं तो primary auxiliary में क्या आता है to be to have to do is mr वाला कौन सा concept है देखो दिमाग लगाओ क्या हो गया continuous okay has have had वाला कौन सा हो गया perfect अब जिन्होंने टेंस पड़े होएं उनके लिए तो आसान है और do does did क्या हो गया indefinite और टेंस का जो चोथा पाट होता ना अब यहां पर चोथा पाट क्यों नहीं है क्यूंकि जो चोथा पाट होता है present perfect continuous को मिला के बनता है present perfect perfect और continuous को पर आधा आधी term perfect की होती है और आधी term continuous की होती है तो दो मिला कर वह बनता है तो इसलिए वह प्रैजन्त्अ को समझन्म आई बात bye तो इसलिए जो चोंगे Watch अपर सामिल नहीं किया होता है कि इसमें एक टू है कि होती है और करला कॉंटिनूस की होती है अब फ्रैजन continuous tense, past perfect continuous tense, future perfect continuous tense को उठाके देख लो आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी देखो अब थोड़ा सा इसको और हम discuss कर लेते हैं अगर हम बात करें इसकी पहले हम इसके to do की करते हैं क्योंकि indefinite है क्योंकि tense का पहला हिस्सा ही indefinite है जब हम to do करते हैं तो उस case में हम क्या करते हैं to do के case में हम करते हैं do, does और did करते हैं की नहीं करते हैं अब ये use होता है past में, ये use होता है present में और ये use होता है present प्लस future में क्यों समझ में आई बात यह दोनों चीजें डू है प्रेजन में भी है अब यह थर्ड पर्सन प्लूरल हो तब हम यूज करते हैं या फ्यूचर इंडेफिनाइट में सिंगलर हो चाहे प्लूरल हो तब यूज करते हैं अगर आप टैंस उठाके देखो कि तो सब्च या देग सिंगलर में सिरफ और सिरफ प्रेजन डेफिनाइट में फूचर इंडेफिन में नहीं करते हैं अगर मालो हम ऐसे लिखें विल के साथ दस लगाते हैं तो गलत हो जाता है क्योंकि टेंस को ठाके देखिया चैनस को देखिए वहां पर क्या आएगा डूँ आएगा या वाइड बोर्ड पे नहीं कर रहा है ना तो यह थोड़ा सा आपको difficult लग सकता है बट आगर आपने time devote कर लिया इस चीज में तो definitely आपने आधी battle तो वैसे ही जीच जाएंगे आप seriously गह रहा है आपको जो तरीका मैंने आपको समझाया ना simple से simple भी तरीका आपको अगर मेरे में लगता है आप pause करकर के एक बार नहीं दो बार नहीं दस बार देखिए पचास बार देखिए और definitely guarantee warranty कहलो आपको जुरूर चीज़ें आएंगे मैं दावे के साथ क्या तो अगर आ की बात करते हैं नहीं टू बी की बात करते हैं continuous आता है न ? देखो कैसे। तू बी में क्या आता है वाज वार इस एम आर ठीक है? अ बी भी आता है क्ई बार इभी लगा लो कोई बात नहीं डी आ तो भी तो भी हो गया है अब देखो, इनके साथ हम क्या लगाते हैं, आब continuous का term है, तो continuous में हमारे दमाग में क्या आता है, V1 प्लस ING बस यही दमाग में रखना है, तो V1 प्लस ING के बाद क्या आता है, कुश भी ने, continuous की term है, V1 प्लस ING, वही हमने यह करना है, चाहे वो past continuous हो चाहे वो present continuous चाहे वो future continuous अगर future continuous होगा तो will shell के साथ B लगेगा और V1 प्लस ING लगेगा क्योंकि will देखो एक चीज़ समझाता हूँ मैं आपको ये तो पता ही आपको past continuous और present continuous साथ isMR के साथ V1 प्लस ING होता है लेकिन future के साथ B के साथ हम कैसे यूज़ करते हैं ये भी बता देता हूँ मैं आपको ये मैं आगे term समझाँगा model में वैसे मैं यहाँ पर भी समझा देता हूँ क्योंकि जो model होता है देखो will और shell जो होते हैं ये model verb होते है अब isMR के साथ तो V1 प्लस ING लगा सकते हैं लेकिन ये model verb के according काम करते हैं इसके लिए एक word ऐसा होना चाहिए जो ये show करे कि ये continuous है इसलिए यहाँ पर B लगाया जाता है वैसे तो model के साथ हम verb की first form भी लगा देते हैं third form भी लगा देते हैं लेकिन third form के साथ have आना चाहिए ये मैं आगे जब समझाओंगा आपको जब हम model करेंगे तो इस तरह से ये हो गया to be वाला case और to have की बात कर लेते हैं गाईज अगर आपको doubt है ना तो you can send me text message और comment box में मुझे बता दीजिए अगर आप learn कर रहे हैं तो अभी मैं नौ सिख्या हूं YouTube की उपर पढ़ाने में नहीं नौ सिख्या हूं YouTube की उपर बहुत जल्दी मैं आपको ऐसे से सेशन लेगे आऊंगा हम ऐसे लेवल की exam exam की त्यारी करेंगे जो जो गरीब से गरीब बच्चा है जिसको जिसकी रीच नहीं है वहां तक हम रीच करेंगे मैं सूर्स अच्छे अपनाऊंगा और आपके लिए न्यूस पेपर से भी बहुत कुछ चीज़ें करेंगी बट थोड़ा सा मुझे सपोर्ट की आपकी जरूरत है एक बार अगर हम लोग के सेशन पर आ जाएं तो हम मतलब इस प्लेटफॉर्म पर अभी हमने शुरूई किय क्या करते हैं तू है में क्या आता है हैज हैव और हैड अब इसके साथ हम क्या लगाते हैं वर्ब की थर्ड और इसकी टर्म जो है क्या कहते हैं इसको परफेक्ट यह टर्म कौन सी है परफेक्ट और परफेक्ट में हमेशा क्या लगती है थर्ड फॉर्म और राइट तो दम could may might shall should will would ought to use to need dare must तेरा important ये सारे के सारे हैं इनको कैसे use किया जाता है ये मेरा अगला session होगा ये भी model auxiliary verbs का काम करती हैं अब मान लो यहां दिखाता हूँ मैं आपको जैसे shell है और will है अब ये दो model future indefinite future tense में काम करते हैं उनके जो सब पाठे हैं चार के चार कैसे काम करते हैं वो हम model में हम काम करेंगे और आई तो इसी तरह से ये चीज़ें आपको important बना देंगी कई लोग कहते हैं ना कि model यूज करते टाइम हमें बहुत दिक्कत होती है समझ में नहीं आता है कौन सा word कैसे use करें हर सवाल का जवाब मिलेगा आपको वहाँ पर exact आपको एक लंबा session चाहे मुझे model के दो session क्यों ना बनाना पड़े आपको ऐसा पढ़ाऊंगा कि आपकी जिंदगी में ना आपको दिक्कत नहीं होगी इन से चीज़ों को learn करने में बस दिमाग में जो जो चीज़े में आपको बोलड़ा हूँ अगर मेरी speed जादा है तो आप इसको 0.75 करके भी यूट्यूब के ओपर कर सकते हैं नॉर्मल नॉर्मल से 0.75 तो यह हम यह हमारा अगला सेशन होगा वेरी वेरी इंपोर्टन विदिन फ्यू डेज एक या दो दिन के अंदर अंदर आ जाएगा क्योंकि मुझे बनाने में टाइम लगता है और टाइपिंग करने में तो मैंने मैं सुचना हूँ कि इसको हैंडमेंड नोट्स के अकॉर्डिंग समझाओं आपको जिस तरह से अभी हम कर रहे हैं इन चीजों से आपको दिक्कत नहीं होगी मुझे लगता है कि अभी हम हैं रिटन नोट्स से ज्यादा बैटर कि आप यह कर लें अना मतब हैं रिटन नोट्स ही कर लें टाइपिंग के लिए मुझे थोड़ा टाइम मिलता है क्योंकि मेरे पास और भी थोड़े प्रोजेक् इस कहते हैं कि अगर कोई प्रिंसिपल वर्ब है वन तो उसके हिसाब से टू अच्वलरी वर्ब आती है जैसे दे नीधर टैन वह नहीं कर सकते दोनों और विल एल्प दैम अब नीधर के साथ नोर आता है तो यह वन प्रिंसिपल क्या है दे और हल भी नहीं करेंगे तो देखे लिखते टाइम आपको grammar के according लिखना है अगर आपसे मैं ये बूलू ना कि आप अपने तरीके से quote लिखके दिखाईए कोई भी आप लिख नहीं पाएंगे बहुत difference है इन चीज़ों में आपको दिक्कत हो जाएगी इस चीज़ को follow करने है तो मेरा जो session है थोड़ा सा difficult लग सकता है आपको लेकिन impossible भी नहीं है एक बार नहीं दो बार नहीं जो terms मैं बोलता हूँ कई बार English के according उस terms को आप समझीए और उसको आप solve करने की कोशिश करिए तो इनी शब्दों के साथ मैं आपका ज़्यादा time नहीं लूँगा बूर हो जाएगा क्योंकि बच्चे English told it नहीं करते है अगर आप English को interest लेकर पढ़ते हैं तो पढ़िये कोई दिकत नहीं है and if you want to be a teacher तो ये notes आपके लिए perfect है आप करिये बनाइए notes इसके लिए अलग से भी काम करिये teachers को मैं suggestion देता हूँ तो ठीक है तो अलग से भी आप काम करिये so thank you very much thank you so much for watching this video stay happy stay safe जै हिन ज कर दो आप कंभले जाबंजमाल म lucky क्तो से डिमको नहीं काम करिये सह जो ये दो जिसके पी है वुर मलग से लिक कर दो किक जाब्याब करिये जिसके बनाव ढ ‫ॉसक्ष़् ऐ रयाबे!